Can एक छोटा सा 3 लिटर से बना हुआ word है बट इंग्लिश लैंग्विज में इस word के multiple meanings and uses है यानि के यह कहले जिए कि Can एक versatile verb है जिसे use करके हम कई तरह के sentences बना सकते है तो चलिए बिना देरी किये शुरू करते हैं वीडियो को और सीख लेते हैं 100 daily sentences using Can First sentence है वह तेजी से तैर सकता है He can swim fast वह फुटबाल खेल सकते है They can play soccer वह Spanish बोल सकती है She can speak Spanish हम समस्वाव का समाधान कर सकते है We can solve problems यह उची उरान भर सकता है It can fly high मैं रात का खाना बना सकता हू I can cook dinner आप हमारे साथ शामिल हो सकते है You can join us वह अच्छा नित्य कर सकते है They can dance well वह तेजी से दौर सकती है She can run quickly वह गिटार बजा सकता है He can play guitar हम आपकी मदद कर सकते है We can help you यह उची छलांग लगा सकता है It can jump high आप यहां आने में सक्षम है You can come over वह खुबसूरती से पेंटिंग कर सकते है They can paint beautifully मैं इसे ठीक कर सकता हूँ I can fix it वह खुबसूरती से गा सकती है She can sing beautifully वह वर्जन उठा सकता है He can lift weights हम एक साथ सीख सकते है We can learn together यह पेडों पर चर सकता है It can climb trees आप मुझ पर भरोसा कर सकते है You can trust me वह केक बना सकते है They can bake cakes मैं सुरक्षित रूप से गाड़ी चला सकता हूँ I can drive safely वह कविताय लिख सकती है She can write poems हम समाधान ढूंड सकते है We can find solutions क्या आप अच्छी तरह से तैर सकते है Can you swim well? क्या वो प्यानो बजा सकते है Can they play प्यानो क्या वो फ्रेंच बोल सकती है Can she speak French? क्या अब हम जा सकते है Can we go now? क्या यह उची उडान भर सकता है Can it fly high? क्या मैं शामिल हो सकता हूँ Can I join you? क्या वे आ सकते है Can they come over? क्या वो तेज दौर सकता है Can he run fast? क्या हम आपकी मदद कर सकते है Can we help you? क्या इसे ठीक क्या जा सकता है Can it be fixed? क्या आप भी नृत्य कर सकते है Can you dance too? क्या वो सुन्दर गा सकती है Can she sing beautifully? क्या वे भारी वस्तुय उठा सकते है Can they lift heavy objects? क्या हम उस पर भरोसा कर सकते है Can we trust him? क्या यव पेरो पर चर सकता है Can it climb trees? क्या आप सुरक्षित रुप से गारी चला सकते है Can you drive safely? क्या वो कविताय लिख सकती है Can she write poems? क्या वो तीन गेंदो का बाजीगरी कर सकता है Can he juggle three balls? क्या हम उनसे सीख सकते है Can we learn from them? क्या इसकी मरम्मत की जा सकती है Can it be repaired? क्या आप cookies बेक कर सकते है Can you bake cookies? क्या वो समिकरन हल कर सकती है Can she solve equations? क्या वो गिटार बजा सकते है Can he play the guitar? क्या हमें उत्तर मिल सकता है Can we find the answer? क्या इसमें सुधार क्या जा सकता है Can it be improved? मुझे तैना नहीं आता I cannot swim वे समझ नहीं सकते They cannot understand वो फ्रेंच नहीं बोल सकती She cannot speak French हम इसका समाधान नहीं कर सकते We cannot solve this इसे ठीक नहीं क्या जा सकता It cannot be fixed आप अंदर नहीं आ सकते You cannot come in वे हमारी मदद नहीं कर सकते They cannot help us वह तेज दौर नहीं सकता He cannot run first हम वहां नहीं जा सकते We cannot go there यह उची उरा नहीं भर सकता It cannot fly high वह हमसे जुड नहीं सकती She cannot join us वह उसे उठा नहीं सकता He cannot lift that वे इसे ढूंद नहीं पाते They cannot find it मैं उस पर भरोसा नहीं कर सकता I cannot trust her अब आप नहीं जा सकते You cannot live now हम इसे बरदास्त नहीं कर सकते We cannot afford it ऐसा दोबारा नहीं हो सकता It cannot happen again वह अच्छा खाना नहीं बना पाता He cannot cook well वे यहाँ डान्स नहीं कर सकते They cannot dance here वह अभी गारी नहीं चला सकती She cannot drive yet हम इस पर सहमत नहीं हो सकते We cannot agree on this यह पूर्ववत नहीं क्या जा सकता It cannot be undone आप मुझे नजर अंदास नहीं कर सकते You cannot ignore me वह आज उपस्तित नहीं हो सकते He cannot attend today वे समस्या का समाधान नहीं कर सकते They cannot fix the issue यदि आप कथिन अध्यन करते हैं तो आप अपने ग्रेट में सुधार कर सकते हैं If you study hard, you can improve your grades अगर बारिश रुक जाए तो हम तहलने जा सकते हैं If it stops raining, we can go for a walk यदि वह नियमित रूप से अभ्यास करता है तो वह एक कुशल गिटारवादक बन सकता है If he practices regularly, he can become a skilled guitarist यदि वह परिक्षा पास कर लेती है तो आगे की कख्षा में शामिल हो सकती है If she passes the test, she can join the advanced class यदि वह अपना काम जल्दी खत्म कर लेते हैं तो वह कार्यालाई छोड सकते हैं If they finish their work early, they can leave the office अगर उन्हें promotion मिले तो वह नई कार खरीच सकते हैं If he gets a promotion, he can buy a new car अगर आप sunscreen लगाते हैं तो आप धूप की चपेट में आने से बच सकते हैं If you wear sunscreen, you can avoid getting sunburned अगर उसे नौकरी मिल जाए तो वह किसी नई शहर में जा सकती है If she gets the job, she can move to a new city यदि वह championship जीतते हैं तो वह पूरी राजज़श्ट मना सकते हैं If they win the championship, they can celebrate all night यदि वह अपने भाशन का अभ्यास करता है तो वह उसे आत्मविश्वास से व्यक्त कर सकता है If he practices his speech, he can deliver it confidently अगर आप किताब पढ़ेंगे तो आपको कहानी समझ में आ जाएगी If you read the book, you can understand the story अगर कल बर्फपारी होती है तो हम एक snowman बना सकते हैं If it snows tomorrow, we can build a snowman यदि वह परिक्षा के लिए अध्यन करती है तो वह अच्छे अंकों से उत्तिर्ण हो सकती है If she studies for the exam, she can pass with flying colors यदि वह परियाप्त बचट करते हैं तो वह एक घर खरीच सकते है If they save enough, they can buy a house यदि आप नियमित रूप से वियायाम करते हैं तो आप अपनी fitness में सुधार कर सकते है If you exercise regularly, you can improve your fitness यदि उसे विश्वविद्याले में दाखिला मिल जाता है तो वह अपने सपनों का करियर बना सकता है If he gets accepted to the university, he can pursue his dream career यदि हम प्रोजेक्ट पूरा कर लेते हैं तो हम एक दिन की छुट्टी ले सकते हैं If we finish the project early, we can take a day off अगर आप helmet पहनते हैं तो bike चलाते समझ शुरक्षित रह सकते हैं If you wear a helmet, you can stay safe while biking यदि वे lottery जीतते हैं तो वे दुनिया की यात्रा कर सकते हैं If they win the lottery, they can travel the world यदि आप कोई नई भाशा सीखते हैं तो आप अधिक लोगों से संगवात कर सकते हैं If you learn a new language, you can communicate with more people यदि वे अपनी प्रस्तोती का अभ्यास करती हैं तो वे दर्शोकों को प्रवावित कर सकती हैं If she practices her presentation, she can impress the audience यदि वे कार्ठी करा ले तो वे सरख यात्रा पर जा सकते हैं If they fix the card, they can go on the road trip यदि आप सेवा निभृत्ती के लिए बचत करते हैं तो आप अपने सुनहरे वर्शों का आनंद ले सकते हैं If you save for retirement, you can enjoy your golden years यदि वे प्रोग्रामिंग का अध्यान करता है तो वे अपना स्वैंग का एप बना सकता है If he studies programming, he can develop his own app तो यहाँ पे आपने देखा के कैसे कैसे hundred sentences बनाए जा सकते हैं इसी तरह से किसी भी एक वर्ट से आप कैसारे sentences बना सकते हैं तो यह थी आज की वीडियो, अगर अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना बिलकुल ना भूले मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तिल देन टेक केर, बाइबाइ, थैंक्स फर वाचिंग